तो दोस्तों हम लग सुरू करते हैं अगला टॉपिक जिसका नाम है पास्कल कल्कुलेटर तो आए देखते हैं क्या है ब्लेजी पास्कल वाज या फ्रेंच मैथेमेटिसियन तो उन्हों ने पहला एक मौडन वन आप देखते हैं पहला इसको डाइटी नहीं कर सकते हैं यहां पर वर्ड जो यूज हुआ है वन आप देखते हैं जिन्हों ने डेवलप किया था और बनाया था कल्कुलेटर को ठीक है ही डेवलप्ड ए मसीन एड एज आफ नाइटी उन्होंने एक मसीन को डेवलप किया 19 साल के एज में डैट वाज कैपिबल आफ एडिंग एंड सब्रेक्टिंग नंबर्स जो की कैपिबल था एड करना हो सब्रेट करना नंबर्स को ठीक है दा मसीन वाज ऑपरेटेड बाइ यहां पे बने हुए है तो इस तरह को इसको हम लोग कहें में फेल और हुआ पॉलिडि एंथा थै सेंचुरी साइंटिस्ट वू रिकुनाइज दा वैलू आप बिल्डिंग मशीन एंड बिल्ड एराउंड सिस्टीन सेंटिस्ट्री अमकैनिकल डिवाइस दाइट कुद डू मैथमेटिकल कालकुलेशन एंड सेव लेबर टू देखिए पास्कल की तरह गोट्फ्रीड लिवन जो थे 17th century के सांटिस्ट है जिन्हों ने यह रिकनाइज कर लिया वैलू की मैप की मसीन बनाने का जो वैलू है उसको रिकनाइज कर लिया और उन्होंने एराउंड 1673 में एक मैकैनिकल डिवाइस जो है इन्वेंट किया बनाया जो की मैथमेटिकल कलकुलेशन कर सकता था ठ अगला हमारा टॉपिक है डिफरेंस इंजन तो यह देखते हैं यह क्या होता है फर्स्ट इस्टेप टूर्ड दर क्रियेशन आप कंप्यूटर वाज मेड़ बाई एंग्लिश मैथमेटिसियन प्रोफेसर चाल्स बैबेज इन्हों का नाम आपने सुना होगा कौन-कौन इन इनका नाम आप जानते हैं यह फादर आप कंप्यूटर भी कहें जाते हैं अर्ली ऑन ही रियलाइज देट आल्डव मैथमेटिकल कल्कुलेशन कैन वी ब्रोकेन अप इंटू सिंपल ऑपरेशन वीचार देन कंसिस्टेंसली रिपीटेड तो इन्होंने जल्दी ही यह रिला शुक्छ परेशन कोड़ी कारीड ही डाउट वाई एक आटो मैटिक में तूर्न के दोरा सौल्व गश्ते हैं इन एटीन टूटि शॉन यह लगभाग 1820 में चांज भाबेश इस स्टाटेड ऑपरकिंग ऑन डिफेरेंस इंजेंश ने स्टार्ट कर दिया काम डिफेरेंस इ इसके बाद इन्होंने यह काम बंद कर दिया इसके लिए इनलेटिकल इंजन के लिए ठीक है जो की असली प्रीडिसेशर है कंप्यूटर का देखिए यहां पर दिया हुआ है डिफेरेंस इंजन की फोटो यह कुछ इस तरह का दिखता था जो हम लोगों ने बात किया एनलिटिकल इंजन जिसको यह काम बंद कर दिया इतना बना था ठीक है तो इसके बदले में उन्होंने इस पर काम करना शुरू कर द दिफेरेंसे जो की बेस था फाइनाइट डिफेरेंसे के मैथर्ट के ठीक है इट यूजस ओनली आर्थमाइटिकल एडिशन एं रिमूज दर नीट फार मल्टिपिलेशन एंड डिवीजन विच हार मोर् डिफकल तू इंप्लिमेंट मेकैनिकली यह जो है इस इसमें जो है सिर्फ अर्थमाइटिकल एडिशन जो की आसान था करना और उन्होंने रिमूज कर दिया मल्टिपिलेशन और डिवीजन जैसे कुछ जो कठीन काम है जो की बहुत जादा कठीन था इंप्लिमेंट करना मेकैनिकली ठीक है चाल्स वैबेश इस को फादर आप दे कंप्यूट तो जो इनलिकल इंजन है वह मार करता है फ्रोग्रेशन में पी ये प्रोग्रेस काता है आत्मेटिक बनाया जाते थे घर्च जो चुछ बने का वह सब तो बनता था ठीक है बेस पे लेकिन ये जानल परपस के हिसाब से ईनलिकल इंजन बनाया इन फिक है इट्वाज ऑल्स developed by charge-babies यह भी charge-babies के द्वारा ही develop किया गया था इस मसीन वाज बेस्ट आउन दे इंपल डैक और शर्टेंट फर्मुला इंद डिफरेंस बीटिविन सर्टें वैलु इस पॉंस्टेंट यह मसीन बेस्ट था प्रिंसपल पर जो कि था इस पॉंस्टेंट फर्मुला पर बना हुआ और डिफरेंस बीटिविन सर्टेंट वैलू और सर्टेंट वैलू के डिफरेंस वैलु से बना था ठीक है जो भी इनलिटिकल इंजन है में इसेंटियल फीचर्वांड इन दे मौडर्न डिजिटिल कंप्यूटर तो जो यह एनलि ऑदन सेंट और यांड़िक अनका इस्टॉर्न में मौरी तो अनदर में मौरी था जो कि आज के जमाने में होता है में मौरी अगर आप रुज देखेंगे चिह मोबाइल भी होता है तो यह उस टाइम के भी कंप्यूटर में था सोचे कितना पहले बना सिरम्टर तब उस टा अगर आप अपकी उस टाइम पे भी ताइब किया रहा है जैसे कि यह कंप्यूटर निस स्टॉक और अग फोट इस तरह इसके इस है इंदर एक इंटेर्नल इस्टॉक था जो कि चार अर्थमाइटिक फंसन का था ठीक है यह परफॉर्म कर सकता था डारेक्ट मैटिपिएशन और डिवीज इसके बाद माइक्रो प्रोग्रामिंग हो गया पैरल्ब प्रोसेसिंग हो गया मतलब एक साथ काही काम करना जैसे तो एक साथ आप दो तीन आप यूज कर सकते हैं उसको मैं भी एक टाइम पर स्किन पर दिखेगा एक ही लेकिन जब आप आप स्वीच करेंगे रिशन डैप में जाके तो वह मेमोरी में रहता है तो उसी तरह से यह भी था उस टाइम पर सोचिए उस जमाने में पारले प्रोस इस टाइम पर दोमिनेट करां जहें मॉडन कंप्यूटर इस टाइम पर चल रहे हैं और उस टाइम का लॉजिकल स्ट्रेक्टर शेम ही था ठीक है और यह उसकी फोटो है आप लोग देख सकते हैं दा अनलेटिकल इंजन का यह कुछ इस तरह का दिखता था ठीक है चलिए ब क्लोफuu दिवा क्लोफ़ेत्र तू परफॉर्म आल सौर्ट ऑफ You एक mechanical calculator developed किया गया जो की परफॉर्म कर सकता था सभी तरह के mathematical calculation जीतने भी बुड़ा घटाना बुड़ा भाग होता है सब परफॉर्म करता था अब टू 1960 तक इट वाज वाइडली यूज मैं की 1960 तक ये यूज हिया जाता था ठीक है या mechanical calculator 1960 तक ये यूज ये जयाता था लेटर रोटेटिंग पार्ट अपमेठिकल का ये इलेक्टिकल कालकुलेटर उसके बाद तो आपको इतना sound में आ गया होगा अच्छे कोई भी दिख्का था तो कमेंट करके पूछ लीजिए तो यह कुछ इस तरह का था में के नाएं इलेक्टिकल कल्कुलेटर कुछ इस तरह का दिखता था इसके अंदर भी मतलब मोटर लगा हुए था जैसे अब देखते हैं हम लोग आगे modern electronic calculator कि हमारा अगला है आए देखते हैं इलेक्ट्राणिक कल्कुलेटर यूज इन नाइंटीन सिस्टी वाइट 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 बलकी तो साथ में electronic calculator यूज चाहिए था वह रन करता था इलेक्ट्राण ट्यूब से और इसलिए वह बहुत ज़्यादा बलकी था जैसा कि आप फोटों देखते तरह कितना बड़ा है कि तना बलकी लग रहा है आज की जमाने के अगर साइज है बहुत ज़्यादा छोटा हो गया इसमाल होगे कॉम्पाइक हो गया थीक दा मॉडरन एलेक्ट्राणी कड़िटर कान कॉंप्यूट और काइंड आं माय्थेमेटिकल कंप्यूटेसंस एंड माथेमेटिकल फंसन जो मॉडरन एलेक्ट्राणी काल्कूलेटर है वह यानि कि solve कर सकते हैं सभी तरह के mathematical computation जो भी सवाल है जो गठा गुणा भाग अब तो में यालग अलग तरह के भी calculator आते हैं जो scientific calculator होते हैं उस तरह के भी आते हैं तो जो भी mathematical functions होते हैं वो सब solve कर सकते हैं modern electronic calculator it can also be used to store some data permanently तो यह use किया जा सकता है store करने में कुछ data permanently ठीक है some calculator have inbuilt program to perform some complicated calculations कुछ calculator के अंदर inbuilt program होता है मैं पी ऐसे सवाल को ऐसे complicated सवाल को perform करने के लिए ठीक है modern electronic calculator contain a keyboard with button for digit and arithmetic operation जो modern electronic calculator होते हैं वो contain कर सकते हैं मतलब कि उनके अंदर contain मतलब कि होता है कि उनके अंदर होता है keyword और button भी होता है और digit and arithmetic operation जो भी digit type करने है या फिए arithmetic operation कुछ भी करना है ठीक है these calculator can perform sophisticated arithmetic and financial computation यह इस तरह के जो modern electronic calculator है वो perform कर सकते हैं such as जैसे कि यहां दिया हुए converting from polar to recto angular coordination किसी को polar से recto angular coordination में convert करना है वो हो सकता है modern calculator है taking square root square root वगर निकालना हो गया computing logarithm and trigonometric relationship logarithm को compute करना solve करना यह पिर trigonometric relationship को कुछी में trigonometric related अगर कोई कुछी है उसको solve करना modern calculator कर सकते हैं तो देखिए यहां पे modern calculator की photo है जिसको हम लोग electronic calculator भी कहते हैं देखिए एक कुछी इस तरह होता है इसमें देखिए नमबर है और यहां पे बहुत सारे percentage के दिये हुए हैं और आला आला तरह के button दिये हुए ठीज है अगला हमारा topic है computer generations और यह देखते है computer generations कैसे थे the evolution of computer started from 16th century and resulted in today's modern machine जो evolution है computer का वह शुरू हुआ था 16 सताब्दी से और आज तक उसका result हम लोग देख सकते हैं कि 9E technology आती जा रही है समय समय पर हार साल ना इन्मेंट हो रहा है the present day computer however has also undergone rapid change over the year जो आज कल के समय के computer है वह भी बहुत ही तेजी से बहुत ही तेजी से change हो रहे है अगर हम लोग देखें पिछले कुछ सालों में तो बहुत जादा change आया है बहुत जादा development हुआ है this period during which the evolution of computer to play can be divided into five distinct phase known as generation of computer जो computer का जन्रेशन है पूरा जोहां से भी जह सुलावी सगदी से अम लोग बोल लें कि इसका evolution शुरू हुआ तो इसको पांच भागों में divide किया जासकता है पांच generation में divide किया जासकता है जिसको हम लोग जन्रेशन आप computer कहते है ठीज है इच न्यू जन्रेशन आप computer is not only superior from their predecessor in processing and capabilities but also differ in look and sizes हर एक जन्रेशन जो computer का ना सिर्व उनके predecessor से superior थी processing power में बलकि वो उसकी capability और उनका जो size है देखने का look है वह भी बहुत ज़्यादा different था ठीक है बहुत ज़्यादा improvement with उसमें each face is distinguished from other on the basis of type of switching circuit use और हर एक फेस जो है उसको distinguish किया गया है अलग किया गया है from other on the basis of type of switching circuit use जो switch के circuit होता है switching circuit होता है computer उसको यूज है उससे difference है हर एक generation में यानि हर एक generation में आपको switching circuit में बहुत ज्यादा improvement दिखा जा है उनकी technology क्या यूज होती थी पहले और उसके बाद उसके साथ ही जो improvement हुआ है उसमें बहुत ज्यादा difference मिले दी जनरेशन आज जो computer generation है यह है तो फ़र्ट जनरेशन computer जो कि 1940-1956 तक माना जाता है चला है ठीक है उसके बाद second generation computer आया था